नमस्कार दोस्तों, LLB 5 year 2024 का institute level round merit list publish हो चुका है। यहाँ पे आपको क्या चेक करना है, आपका मेरिट नंबर आपको कैसे चेक करना है, उसके बाद में आपको कॉलेज के लिए एडमिशन के लिए कब जाना है, उसका इन डिटेल इंफॉर्मेशन ये वीडियो में देने वाला हूँ। और यहाँ पे बहुत सारे स्टूडेंट के कॉलेजेस में नाम आए रहेंगे, लेकिन आपको जो मेरिट नंबर रहेगा वो आपके लिए इम्पोर्टेंट है। अगर कोई कॉलेजेस में अगर 10 सीट्स वैकेंट है तो वहाँ पे 10 सीट्स जो भी रहेंगी, जो भी टॉप 10 में जो 10 रहेंगे मेरिट नंबर, उनको वो सीट्स अलॉटेड देने वाले हैं। और अगर वहाँ पे अगर कोई अवेलेबल अगर नहीं हुआ तो वो सीट्स आपको दी जाएगी। वो कैसे देने वाले हैं, कैसे चेक करना है, उसका भी इंफॉर्मेशन मैं अभी आपको देने वाला हूँ। पूरा वीडियो देखिए, तभी आपको सब इंफॉर्मेशन आपको अच्छे से समझ में आएगा। ठीक है, जैसे कि हम सीईटी के वेबसाइट पे आ चुके हैं। सीईटी के वेबसाइट पे आने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा है check institute level round merit list. यहाँ पे आपको दिख रहा है मेरिट लिस्ट institute round, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। वहां पे क्लिक करने के बाद जो भी आपके कॉलेजेस के आपने प्रेफरेंस दिए रहेंगे वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। जैसे कि यहाँ पे आपको दिख रहा है, जैसे कि मैं अगर यूनिवर्सिटी ऑफ मुंबई का अगर लूँ कॉलेजेस का और गवर्नमेंट लॉ कॉलेज लूँ, और वहाँ पे अगर मैं देखूँ कि सेल्फ फाइनेंस का जो सीट्स है, शो मेरिट लिस्ट यहाँ पे आपको करना है। यहाँ पे आपको दिख रहा है, देखो मेरिट नंबर, मतलब ये एक नंबर जिनका भी है उनको कॉलेज अलॉटमेंट होने ही वाला है। उसके बाद में मेरिट परसेंटाइल भी यहाँ पे दिया, दिया है, मतलब जो भी आपका मेरिट रहता है एज पर योर परसेंटाइल, वो हिसाब से आपका ये कॉलेजेस अलॉटमेंट होते हैं। सेकेंड परसेंटाइल अगर हम देखेंगे तो इतना है, थर्ड मेरिट नंबर पे कौन है तो ये है, उसके बाद में फोर्थ पे ये है। तो मेरिट नंबर आपको यहाँ पे दिया है, वो आपका मेरिट नंबर है। ठीक है, अभी ओएमएस स्टूडेंट को अगर यहाँ पे इतना प्रेफरेंस दिया है, सब ओएमएस स्टूडेंट ही है, उन्होंने वही अप्लाई किया रहेगा। तो यहाँ पे महाराष्ट्र कैंडिडेट अगर रहेंगे तो डिपेंड करता है कि उनका परसेंटाइल कितना है, उसके ऊपर डिपेंड करता है ये कॉलेज आपको अलॉटमेंट होने का। सो जो भी अगर 10 वैकेंसी यहाँ पे है तो 10 वैकेंसी, सो यहाँ पे इतने 10 वैकेंसी रहेगी, तो इसके लिए यहाँ पे ये क्लोज हो जाएगा। एज पर अगर कैटेगरी देखेंगे तो कैटेगरी का डिफरेंस हो सकता है, बट नॉर्मली अगर हम देखेंगे तो मेरिट नंबर के हिसाब से ये कॉलेज अलॉटमेंट होता है institute level round पे। अगर ये आपको अच्छे से समझ में नहीं आता रहेगा कि कैसे अलॉटमेंट होता है तो उसका ऑलरेडी मैंने वीडियो बना है institute level round का, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो वीडियो आपको मिलेगा, वो आप देख लेना। उसके बाद में अगर पुणे यूनिवर्सिटी का अगर मैं देखूँ, पुणे यूनिवर्सिटी का आईएलएस लॉ कॉलेज का अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे शो मेरिट लिस्ट करेंगे तो यहाँ पे आपको यहाँ पे दिख रहा है कि एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर मेरिट नंबर ये मिला है। अभी यहाँ पे आपको एडमिशन कैसे मिल सकता है कि अगर कोई स्टूडेंट रहेगा वो अगर जिसने अगर जीएलसी अगर अप्लाई किया रहेगा तो गवर्नमेंट लॉ कॉलेज में एडमिशन के लिए जाएंगे तो अगर ये कोई कैंडिडेट रहेगा तो आईएलएस का ये जो सीट्स रहेगा वो खाली होगा, फिर इधर के जो भी कैंडिडेट रहेंगे उनको वहां पे एडमिशन मिल सकता है। तो ऐसे कोई जो भी स्टूडेंट रहते हैं उनको जो कॉलेज चाहिए वहां पे अगर एडमिशन लेंगे तो डेफिनेटली वहां का सीट्स खाली हो जाता है। तो अभी मेरिट लिस्ट जो है वो पब्लिश हो चुका है। मेरिट नंबर यहाँ पे दिखा है, वही आपका ये मेरिट नंबर है। यहाँ पे 1 2 3 4 जो दिख रहा है वो आपका मेरिट नंबर है। उसके बाद में हम चेक करेंगे कि कोई भी कॉलेजेस के लिए अगर एडमिशन के लिए जाना है तो कब जाना है, उसका डेट अभी आपको मैं बता रहा हूँ। ब्राउचर मैंने ओपन किया है institute level round का। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो आज की डेट में ये जो कॉलेज जनरेट मेरिट लिस्ट है कैप पोर्टल, जैसे मैं कैप पोर्टल अभी वहां पे आपको दिखा रहा हूँ, आज के डेट में ये पब्लिश हो चुका है मेरिट लिस्ट नंबर। उसके बाद में कॉलेज के नोटिस बोर्ड पे भी ये पब्लिश होगा, कॉलेज के वेबसाइट पे भी पब्लिश होगा। और अगर आपको ये चेक करना तो वैसे भी मैंने आपको बताया कैसे आपको चेक कर सकते हो। एडमिशन के लिए कब जाना है आपको, जो भी जिनका भी मेरिट लिस्ट में नाम है, जिनका मेरिट नंबर अच्छा है, वो स्टूडेंट ने कॉलेज के लिए एडमिशन के लिए जाना है। वो डेट है थर्ड सितंबर 2024 से लेके फिफ्थ सितंबर 2024 को। अभी बहुत सारे स्टूडेंट का ये क्वेश्चन आ सकता है कि सर मेरा मेरिट नंबर बहुत ज़्यादा है, मतलब वो एटलीस्ट अगर हम देखेंगे वो कॉलेज में जाके क्या नहीं जाएंगे कॉलेज में। आपको कॉलेज में एडमिशन के लिए जाना है, पूरा आपका डॉक्यूमेंट्स रहेगा वो आपको लेके जाना है, ठीक है। और ये जो फिफ्थ तारीख, फिफ्थ जो रहेगी, फिफ्थ सितंबर, ये जो लास्ट डेट रहेगी, ये लास्ट डेट को नॉर्मली जो कॉलेजेस आपको चाहिए वो कॉलेज में आप एडमिशन के लिए जाना है आपको। फिफ्थ सितंबर लास्ट डेट रहेगी। जिनका परसेंटेज कम है वो स्टूडेंट को, या फिर जिनका मेरिट नंबर बहुत ज़्यादा है वो स्टूडेंट को, सो वो स्टूडेंट को फिफ्थ सितंबर को ये जाना है। या उसके साथ आप मैनेजमेंट राउंड का भी डायरेक्टली एडमिशन आप ले सकते हो, ठीक है। सो जिनका मेरिट नंबर अच्छा है, टॉप 10 में है, टॉप 5 में है, वो तो एडमिशन के लिए जाना ही है, उनको कोई प्रॉब्लम है नहीं। जिन स्टूडेंट को थोड़ा परसेंटाइल कम है और मेरिट नंबर कम है वो स्टूडेंट को भी एडमिशन के लिए जाना है। अगर वहाँ पे सीट्स अगर खाली रहेंगी तो डेफिनेटली अगर कोई अवेलेबल नहीं रहेगा तो आपको वो एडमिशन दिया जाएगा। सो इसके लिए आपको एडमिशन के लिए वो कॉलेज में जाना है और आपका एडमिशन करके लेना है। जो भी आपका वैकेंट सीट वहाँ पे रहेगा as per category wise, NRI का सीट्स ट्रांसफर हो जाएगा ओपन के लिए, वो भी मैंने वीडियो बनाया है ऑलरेडी चैनल पे अवेलेबल है, वो एक बार देखो कौन सा सीट कौन से कैटेगरी, कैटेगरी के लिए कैसे कन्वर्ट होगा, उसका इन डिटेल आपको इन्फॉर्मेशन मैंने दिया है, ठीक है। सो अभी मेरिट लिस्ट नंबर आपका रिलीज हो चुका है।
आपके वो मेरिट लिस्ट नंबर के हिसाब से आपको कॉलेज अलॉटमेंट आपको कॉलेज देने वाला है। सो आपको कॉलेज के लिए अभी एडमिशन के लिए जाना है। आज से ही चालू हो चुका है, थर्ड सितंबर से लेके फिफ्थ सितंबर तक, ठीक है। आई होप अगर ये आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा रहेगा तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और ये आपका चैनल है तो डेफिनेटली इसको सब्सक्राइब करो। Okay, thank you so much.